नमस्कार दोस्तों, Hindu Undivided Family, हिंदू अविभाजित परिवार Income Tax में Tax planning करने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल के रूप में काम में ली जाने वाली एंटिटी है। तो आज की अपनी इस वीडियो के थ्रू मैं आपके सामने HUF से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स, HUF में की जाने वाली Tax planning, इनसे रिलेटेड विषय पर डिटेल डिस्कशन करने जा रहा हूं। अपने डिस्कशन का सबसे पहला प्रश्न आपके सामने रख रहा हूं, HUF के क्या Tax Benefits हैं। एक्चुअली यही वो टैक्स बेनिफिट हैं जिनकी वजह से हमारे को HUF बनाने के लिए प्रेरणा मिलती है कि हाँ, HUF को हम बनाएं और HUF को Income Tax के पर्पजेज से हमें चलाना है। तो जैसे HUF एक इंडिविजुअल के समान बेसिक एग्जम्पशन लिमिट का फायदा उठा सकती है। आप सबको पता है सर कि जिस प्रकार से एक इंडिविजुअल की इनकम 2.5 लाख रुपए तक एग्जम्प्ट होती है, उसी प्रकार से HUF की इनकम भी 2.5 लाख रुपए तक एग्जम्प्ट क्लेम की जा सकती है। तो अब जब यही परिस्थिति है तो मैं आपके सामने एक उदाहरण से इसे ऐसे रख सकता हूं कि मान लीजिए मेरे परिवार में 4 सदस्य हैं और चारों की ही इनकम 10 लाख रुपए एक्सीड कर रही है। यानी अब अगर मेरे 4 सदस्य मिल करके साल के 40 लाख रुपए ऑलरेडी कमा रहे हैं और 10 लाख रुपए और किसी स्रोत से हमारे को कमाई होनी है, से फॉर एग्जांपल एक एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है जिससे हमें 10 लाख का किराया आना है। इस 10 लाख के किराए पर यदि मैं बाकी के डिडक्शंस वगैरह छोड़ दूं, 10 लाख के किराए पर हमारे फर्म को, हमारी पर्टिकुलर फैमिली को सीधे 30% की टैक्स रेट 3 लाख रुपए फेस करनी पड़ेगी। यदि मैं इसी पर्टिकुलर 10 लाख रुपए की रेंटल इनकम को किसी प्रकार से HUF में दिखाऊं तो मुझे 2.5 लाख रुपए तक की आय पर तो कोई टैक्स लायबिलिटी नहीं देना, यानी 75,000 की पहली टैक्स सेविंग हो गई। दूसरा, 2.5 लाख से 5 लाख के बीच मात्र 5% की टैक्स रेट है, जबकि अगर मैं किसी भी एक सदस्य अपने परिवार के में इनकम में दिखाता और जो ऑलरेडी 10 लाख एक्सीड कर रहे हैं तो मुझे 30% टैक्स देना होता, वहां पर फिर मैं 5% के कंपेरिजन से 25% बचा रहा हूं। तो ये सर एक बेसिक चीज है जो हमारे को HUF की ओर कहती है कि HUF में हमारे को स्लैब रेट का बेनिफिट मिलता है और बेसिक एग्जम्पशन लिमिट का भी बेनिफिट मिलता है। तो HUF एक इंडिविजुअल के समान स्लैब रेट पर टैक्सेबल होती है। It means कि आपको 2.5 लाख तक नील टैक्स देना है, 2.5 लाख से 5 लाख तक 5% देना है, 5 लाख से 10 लाख तक 20% टैक्स देना है और उससे ऊपर 30% टैक्स रेट देना है। इसी प्रकार से सर एक HUF individual के समान सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी की भी निल एनुअल वैल्यू का लाभ उठा सकती है। ये क्या चीज है सर? जैसे अगर आपके पास में कोई एक सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है तो आपको Income Tax के पर्पजेज से उसकी कोई रेंटल वैल्यू नहीं मानी जाती, यानी कोई टैक्सेशन नहीं होता। इसी प्रकार से सर यदि HUF का भी एक मकान है तो HUF भी उस मकान को सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी दिखा करके निल एनुअल वैल्यू का लाभ उठा सकती है।
और जैसे आपको as an individual 80C, 80DD जैसे कोई डिडक्शन मिलते हैं, उसी प्रकार से सर HUF भी 80C के डिडक्शंस क्लेम कर सकती है, 80D के डिडक्शंस क्लेम कर सकती है। और अंतिम बात, HUF एक इंडिविजुअल के समान कैपिटल गेन एग्जम्पशंस के भी लाभ उठा सकती है। Income Tax में जैसे सेक्शन 54, 54F exemptions देती हैं एक इंडिविजुअल को, उन्हीं सेक्शंस में सर हम HUF के लिए भी एग्जम्पशन के बेनिफिट कैपिटल गेन की आय पर टैक्स बचाने के लिए कर सकते हैं। तो मेरी पहली पोर्शन में जो मैंने आपके सामने बात रखी है, अभी मैंने HUF के कॉन्सेप्ट्स पर नहीं गया हूं, लेकिन आपके सामने जो ये टैक्स बेनिफिट्स रखने का पर्पस है वो यही है कि आप समझें सर कि ये सारे बेनिफिट्स हैं जिनकी वजह से हम HUF की ओर बढ़ने को प्रेरित होते हैं। अब कैसे ये HUF चलेगी, कैसे HUF बनानी है और क्या क्या पॉइंट्स हैं, वो मैं आगे आपके साथ डिस्कशन करता हूं। अब सर मैं आपके सामने अगला प्रश्न लेकर के आ रहा हूं, HUF क्या है। और आप यदि देखेंगे तो आपको डेफिनेशन हिंदू लॉ में मिलेगी। Income Tax act में HUF को Hindu Undivided Family यानी हिंदू अविभाजित परिवार को कहीं नहीं डिफाइन किया है, लेकिन हिंदू लॉ कहता है कि HUF is a family, ये इंपॉर्टेंट बात है, it is a family that consist of all persons lineally descendant from a common ancestor including their wives and unmarried daughters. So what is important, Hindu अविभाजित परिवार, या मैं इसे और तरीके से बोलूं तो कि हिस्टोरिकली इंडिया में वसुधैव कुटुंबकम की एक प्रवृत्ति रही है और हम सब एक परिवार की भांति रहते हैं और हमारे यहाँ संयुक्त परिवार की भी परंपरा रही है। तो ये जो संयुक्त परिवार है सर, बेसिकली यही HUF है। और मैं इसे और स्पष्ट उदाहरण से रखूं तो मैं यहाँ पर एक उदाहरण देना चाहता हूं। मान लीजिए कोई मिस्टर मोहन है, इनकी वाइफ है स्मिता जी और इनका एक बेटा है राहुल, इनकी बिटिया है ऋचा। ये एक HUF हो गई सर, ये एक HUF हो गई। अब इनका परिवार बढ़ा, इनके बेटे की शादी हुई, उनकी वाइफ आ गई प्रिया, फिर इनके बेटे का भी बेटा हुआ और इनके बेटे की भी शादी हो गई, बेटे के बेटे की भी शादी हो गई। तो ये सारे लोग मिलाकर के सर एक लार्जर HUF का हिस्सा हो गए, ये सब मिलाकर के एक HUF बन गए आपके सामने। कहने का मतलब क्या है सर कि HUF is an entity which keeps on growing, which keeps on even reducing sometimes. कि जब परिवार में सदस्य जुड़ते हैं या परिवार से सदस्य जाते हैं तो वो सदस्यों का आना जाना परिवार को बढ़ाता घटाता रहेगा और ये परिवार का कॉन्सेप्ट अपना कलर यहीं से लेता है। और मैं आगे के डिस्कशन में आपके साथ और स्पेसिफिकली टेक्निकली इस डिस्कशन को करूंगा, परंतु यहां पर यह कह सकता हूं कि sir HUF as a family काम करती है और इस पर्टिकुलर फैमिली का जो स्टेटस है वो नेचुरल रूप से बनता है, इसको आप कृत्रिम रूप से नहीं बना सकते। नेचुरली फैमिली घट रही है, बढ़ रही है, and this is how the HUF continues.
HUF का लाभ कौन कौन उठा सकते हैं? तो सर एक हिंदू, बौद्ध, जैन या सिख परिवार, ये चार ऐसे धर्म हैं जिन्हें Hindu Undivided Family का बेनिफिट मिलता है। यदि आप इन धर्म के अलावा हैं सर, तो अनफॉर्चुनेटली Hindu Undivided Family का बेनिफिट जो Income Tax act दे रहा है, यानी एक स्लैब रेट का एग्जम्पशन का बेनिफिट, बेसिक एग्जम्पशन का बेनिफिट, स्लैब रेट का बेनिफिट, वो आपको बेसिकली यहां पर नहीं मिलेगा। तो HUF का बेनिफिट हिंदू, बौद्ध, जैन और सिख, ये मतावलंबी। मिलियन डॉलर क्वेश्चन है सर हमारे सामने, HUF कैसे बनती है? मैंने ये प्रश्न को अगर बोलूं तो यहाँ सबसे पहली बात मैं कर रहा हूं, क्या HUF की डीड बना आवश्यक है? तो मैंने पहले भी आपके सामने बात रखी सर, HUF एक नेचुरल क्रिएशन है और मैं इसे ऐसा बोल सकता हूं कि जिस दिन मेरा विवाह हुआ उस दिन मेरी HUF बन गई। जिस दिन किसी भी व्यक्ति का विवाह हुआ उसकी HUF automatically बन गई। हाँ, ये बात जरूर है कि यहाँ पर मेल पर्टिकुलर कंपोनेंट है जहां से HUF का शुरुआत होता है। तो मैं जिस दिन शादी कर रहा हूं उस दिन मैं और मेरी वाइफ मिलकर के एक HUF बन चुके हैं। अब मुझे इस पर्टिकुलर HUF को क्या Income Tax में रिकॉग्नाइज कराना है क्या? तो उसके लिए सर एक HUF deed बनाई जा सकती है। ये डीड जो HUF की बनती है सर, ये एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, दस्तावेज है। आप कहीं गूगल पर भी सर्फिंग करेंगे तो इस तरीके की डीड के कोई फॉर्मेट्स मिल जाएंगे। ये पर्टिकुलर डीड इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये डीड आपके पैन नंबर की एप्लीकेशन के साथ लगाई जाएगी और अकॉर्डिंगली आपको फिर पैन नंबर अलॉट होगा। तो HUF deed आपको तब बनानी है जब आप चाहते हैं कि हाँ, Income Tax में भी मेरी HUF recognise हो। अब HUF का पैन कैसे अप्लाई करें? तो जैसा मैंने बोला, आप HUF की डीड बना लें और उस डीड को आप पैन का जो फॉर्म 49A है उसके साथ लगा दें। आपके एज अ कर्ता भी जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है आपका आधार कार्ड है ना, आपका खुद का पैन कार्ड लग जाएगा। And that is how the HUF can apply for a PAN number. अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर, HUF में पूंजी या संपत्ति कैसे लाई जा सकती है? अब इस प्रश्न का उत्तर सर यदि मैं दूं तो हालांकि ये काफी डिटेल्ड रिप्लाई होगा, लेकिन HUF में जो संपत्ति आती है, पूंजी आती है सर, उसके कुछ तरीके होते हैं। क्या तरीका हो सकता है? सबसे पहला, आपके पास कोई एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है। मान लीजिए मेरे दादाजी के पास एक मकान था और वो मेरे दादाजी से मेरे पिताजी और अब मेरे पास आ गया। तो ये जो मकान है सर, इसमें मेरा, मेरे बच्चों का भी हिस्सा है। तो मैं कह सकता हूं सर कि ये जो संपत्ति है ये HUF की संपत्ति है। मान लीजिए मुझे तो कोई पीछे से पैतृक संपत्ति नहीं आ रही, लेकिन मुझे फिर भी अपनी HUF के अंदर पूंजी या संपत्ति लेकर के आनी है, तो मैं HUF में गिफ्ट भी ला सकता हूं।
मैं यहां तक भी कर सकता हूं सर कि अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी को HUF की प्रॉपर्टी में ट्रांसफर कर दूं। ऐसा क्यों? मैं चाहता हूं सर कि मेरे जो वारिस हैं, मेरे जो बच्चे हैं, वो मिलजुल करके उस संपत्ति को एक साथ मेंटेन करें, तो मैं अपनी इंडिविजुअल एसेट को भी HUF के अंदर डाल सकता हूं। लेकिन यदि मैं अपनी इंडिविजुअल एसेट को HUF के अंदर डालता हूं तो मुझे ये बात ध्यान रखनी है कि Income Tax act का सेक्शन 64 बोलता है कि ऐसी संपत्ति से होने वाली आय जिस व्यक्ति ने HUF में अपनी संपत्ति दी है उसी के हाथ में जाकर के टैक्सेबल होगी। ठीक है, तो सर बात क्या समझनी है, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी हो तो बहुत अच्छा, एंसेस्ट्रल नहीं हो आप किसी से गिफ्ट ले लें, चाहे स्वयं कोई पर्टिकुलर संपत्ति दे दें। या मैं तीसरी एक और बात यहां पर कर सकता हूं कि HUF कोई आय भी कमा सकती है और उस आय से भी धीरे धीरे HUF की पूंजी बनेगी, संपत्तियां बनेगी। तो ये भी सर HUF में पूंजी या संपत्ति बनाने का तरीका हो सकता है। प्रश्न देखिए सर आप मेरे साथ, HUF में आय किन स्रोतों से आ सकती है? An HUF may earn income from house property, income from profits and gain of business and profession, capital gains and income from other sources even. लेकिन मैंने सर यहां पर आप देखेंगे तो income by way of salary नहीं लिखा है, क्योंकि HUF is not a real person, तो HUF को सैलरी से आय नहीं होगी। लेकिन हाँ सर, HUF को मकान संपत्ति से आय हो सकती है, HUF कोई व्यापार कर सकती है उससे HUF को आय हो सकती है, HUF को कैपिटल गेन की इनकम भी हो सकती है। मान लीजिए पैतृक संपत्ति बेच दी HUF ने तो कैपिटल गेन हुआ, और HUF के पास फिक्स्ड डिपॉजिट्स हो सकती हैं, डिविडेंड इनकम हो सकती है, जो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में फॉल करेंगे। सर आप मेरे साथ में, क्या HUF gift ले अथवा दे सकती है क्या? तो पहला जो क्वेश्चन है, गिफ्ट किन से लिया जा सकता है? देखिए गिफ्ट लेने पर कोई प्रतिबंध नहीं है, HUF किसी से भी गिफ्ट ले सकती है। HUF अपने सदस्यों से यानी परिवार के सदस्यों से भी ले सकती है गिफ्ट, और जो परिवार के सदस्य नहीं है उनसे भी गिफ्ट ले सकती है। ठीक है, मैं अभी इस कॉन्सेप्ट को भी आपके सामने एलिबरेट करूंगा। तो HUF आप किसी से भी लीजिए, केवल एक बात ध्यान रखिए, यदि आप HUF के अंदर गिफ्ट किसी मेंबर से लेते हैं तो आपको टैक्स लायबिलिटी नहीं आएगी, और यदि आप नॉन मेंबर से लेते हैं तो आपको टैक्स लायबिलिटी आएगी। तो गिफ्ट किन से लिया जा सकता है, कोई प्रतिबंध नहीं है। बात केवल ये ध्यान रखनी है कि मेंबर से गिफ्ट लेंगे तो टैक्सेबिलिटी नहीं है और नॉन मेंबर से लेंगे तो टैक्सेबल है। मैं इसे एक उदाहरण से बोलता हूं। मान लीजिए मैंने अपनी HUF में मेरे फ्रेंड से 4 लाख रुपए का नकद गिफ्ट ले लिया, यानी चेक से एक गिफ्ट ले लिया। ये 4 लाख रुपए, क्योंकि मेरा जो मित्र है सर वो मेरी HUF का हिस्सा ही नहीं है, तो ये 4 लाख रुपए मेरी HUF के हाथ में टैक्सेबल होंगे। मान लीजिए मैंने स्वयं भी मेरी HUF के अंदर 2 लाख रुपए ट्रांसफर कर दिए। अब क्योंकि मैं HUF का मेंबर हूं तो HUF के हाथ में 2 लाख टैक्सेबल नहीं है, तो एक साल में आए HUF को कितने सर? 6 लाख, लेकिन टैक्सेबिलिटी केवल कितने पर आएगी? 4 लाख। हाँ, आप ये कह सकते हैं भाटिया जी कि इस 4 लाख में से 2.5 लाख पर तो मैं बेसिक एग्जम्पशन लिमिट ले लेता हूं और बाकी के 1.5 लाख मैं इन्वेस्ट करके 80C में बचा लेता हूं, तो मुझे फिर भी टैक्स लायबिलिटी नहीं लगी। I admit sir, ये तरीका आप अडॉप्ट कर सकते हैं और यही सर Tax planning है। गिफ्ट किन्हें दिया जा सकता है? देखिए सर, प्राइमा फेसाई मैं ये कहूंगा कि HUF gift generally नहीं देती। HUF केवल परिवार के सदस्यों के भरण पोषण के लिए, परिवार के किसी पर्टिकुलर सदस्य की जरूरत के लिए खर्चे करती है। HUF particularly किसी को गिफ्ट नहीं दे सकती क्योंकि HUF में जो भी संपत्तियां हैं वो परिवार के सभी सदस्यों की है। तो आप एज अ कर्ता अगर कोई HUF का गिफ्ट देना भी चाहते हैं तो क्वेश्चन आ सकता है कि sir how you can give gift on behalf of other members of the family. तो जनरली आप मान के चलिए कि HUF gift नहीं देती, लेकिन कुछ विशेष अवसरों जैसे परिवार की किसी बिटिया की शादी है और आप उस समय गिफ्ट देना चाहते हैं तो इस प्रकार का गिफ्ट मैं मान सकता हूं दिया जा सकता है। सर मेरे साथ, क्या HUF सदस्यों में आय बांट सकती है? मान लीजिए एक HUF ने साल में 10 लाख रुपए कमाए और वो 10 लाख रुपए अपने सदस्यों के बीच यानी मेंबर्स के बीच बांटना चाहती है। कैसे HUF अपने सदस्यों को बांट सकती है? मेरा पहला प्रश्न है। क्या कर्ता को वेतन दिया जा सकता है? कर्ता कौन होता है सर? बाय डिफॉल्ट आप मान के चलिए परिवार का senior most member, generally male मैं कह सकता हूं, हालांकि फीमेल भी कर्ता हो सकती है। तो जो भी व्यक्ति कर्ता अपॉइंट किया गया है परिवार द्वारा कॉमन रूप से, या जो सीनियर मोस्ट मेंबर है वो कर्ता मान लीजिए day to day affairs handle कर रहा है HUF के, HUF का बिजनेस चला रहा है, HUF के लिए आय के कलेक्शन का काम करता है, तो इस प्रकार के व्यक्ति को वेतन बिल्कुल दिया जा सकता है। हाँ, HUF ऐसे वेतन का डिडक्शन लेगी और उस कर्ता को जो वेतन मिला है वो उसके हाथ में फिर टैक्सेबल होगा। इसी प्रकार से क्या कर्ता के अलावा अन्य सदस्यों को भी वेतन दिया जा सकता है? बिल्कुल sir, if they are contributing to the income earning activity of the HUF they can also get salary. क्या HUF की आय सदस्यों के बीच में बांटी जा सकती है? ये एक अलग चीज है सर। देखिए, वेतन मिलता है काम करने के लिए, लेकिन HUF ने मान लीजिए 10 लाख कमाए और HUF के 5 सदस्य हैं और उन्होंने आपस में 2-2 लाख रुपए बांट लिए। Now section 10 clause 2 of Income Tax Act 1961 says कि HUF के सदस्य को यदि HUF की आय में हिस्सा मिलता है तो उसके हाथ में टैक्सेबल नहीं है। ऊपर मैंने बोला यदि वेतन मिलता है तो वेतन टैक्सेबल है। तो आपको फर्क क्या समझना है? Whether a member is receiving salary or remuneration for performance on behalf of HUF's activities, if yes, then that will be taxable in his hand. HUF will claim a deduction for the same. If HUF is not paying anything as a salary or remuneration, it is simply distributing total income of its amongst its members, then in that case there will be no taxation in the hands of relevant members.
एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हमें समझना है, सहभागिता एवं सदस्यता, को पार्सनरी एवं मेंबरशिप, इन दोनों में क्या अंतर होता है, डिफरेंस क्या है सर। मैं अपने पुराने उदाहरण पर जो मैंने शुरू में डील किया था कि कोई मिस्टर मोहन है, इनकी पत्नी है, इनका एक बेटा और इनकी एक बिटिया। फर्दर सर यहाँ पर इनके बेटे की भी शादी हुई, फिर इनके बेटे का भी बेटा हुआ, उसकी भी शादी हुई। तो ये मैंने बोला सर आपको एक लार्जर HUF बन गई। अब को पार्सनर कौन कौन है सर, और को पार्सनर का कॉन्सेप्ट मेंबरशिप से कैसे अलग है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन HUF में शामिल होता है, आप इसे समझिएगा। जो भी व्यक्ति परिवार में जन्म से जुड़ता है सर, वो HUF में को पार्सनर कहलाता है, और जो जन्म के अलावा जुड़ता है वो मेंबर कहलाता है। और मैं इसे और स्पष्ट तरीके से बोलूं तो I can say every member in the HUF may not be a coparcener, but every coparcener in the HUF is surely a member in the family. फर्क क्या है सर, जो व्यक्ति कोपार्सनर है वो HUF का पार्टीशन मांग सकता है, लेकिन जो कोपार्सनर नहीं है, ओनली मेंबर है, वो पार्टीशन नहीं मांग सकता। मान लीजिए मोहन जी हैं जो परिवार के कर्ता भी हैं, इनकी वाइफ, इनका परिवार में जन्म नहीं हुआ, ये विवाह से आई है, तो ये सर मेंबर हैं, ये पार्टीशन नहीं मांग सकती। इनका बेटा, इसका परिवार में जन्म हुआ है, तो सर कल मान लीजिए ये पार्टीशन मांगना चाहे तो बिल्कुल मांग सकता है। इनकी बिटिया, ठीक है, मान लीजिए अब इन बिटिया की दो स्थिति हो सकती है, आइदर she is married और she is unmarried. She is unmarried, she is member as well as coparcener. Now let's assume she gets married, then whether she remains the member in the family as well as coparcener, answer is yes. Hindu Succession Amendment Act 2005, Hindu Succession Act में 2005 में अमेंडमेंट आया था और उससे व्यवस्था की गई थी कि ऐसी फीमेल्स जो परिवार में बर्थ लेती हैं वो इवन आफ्टर मैरिज परिवार में मेंबर कम कोपार्सनर बनी रहती हैं। तो एक बहुत महत्वपूर्ण व्यवस्था है सर कि ऋचा जी जिनकी मान लीजिए शादी भी हो गई तो भी सर वो अपने पिताजी के HUF की सदस्य बनी रहेंगी। तो आपको जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर लेना है वो क्या कि coparcenary is a smaller concept as compared to membership, but coparcenary will give you more rights as compared to membership. अपने पिछले डिस्कशन के रेफरेंस में मैं आपके सामने प्रश्न रख रहा हूं, HUF के सदस्यों के क्या अधिकार हैं, और मैंने उसे कोपार्सनर और नॉन कोपार्सनर के रेफरेंस में आपके सामने रखा है। यदि Partition of HUF नहीं हुआ तो कोपार्सनर को राइट ऑफ मेंटेनेंस है as well as right to demand partition है। लेकिन आप देखिए नॉन कोपार्सनर जो केवल मेंबर है उसको केवल राइट टू मेंटेनेंस है sir, right to demand partition उसको नहीं मिला है। यदि HUF का पार्टीशन हो जाता है तो सर को पार्सनर को right to receive equal share है। This is important sir कि को पार्सनरी में और इनहेरिटेंस में यही फर्क है। इनहेरिटेंस में सर जो पार्टीशन होता है वहां संपत्ति अलग अलग डिग्री ऑफ आपका फैमिली स्टेटस, आपका फैमिली में रैंक, उसके हिसाब से संपत्ति बढ़ती है। जरूरी नहीं है सबके बीच बराबर बटे, लेकिन HUF के बीच में जो संपत्तियां हैं सर वो इक्वल शेयर में बांटी जाती हैं। एक नॉन कोपार्सनर Partition के समय सर उसको राइट है, right to receive reasonable asset, और यदि वो वाइफ ऑफ करता है या विडो मदर है तो उनको समान राइट है जो कि एक कोपार्सनर को होता है। तो ये सर विशेष परिस्थिति में ही नॉन कोपार्सनर को कोपार्सनर जैसा राइट मिल रहा है Partition पर। अदरवाइज you can see कि कोपार्सनर के राइट ज्यादा है as compare to non coparcener. अब हालांकि सर मैंने आपसे पहले डिस्कस किया कि HUF का कर्ता कौन हो सकता है, यहाँ उसे फॉर्मल रूप में आपके सामने रखता हूं। जनरली ऐसा कहा जाता है कि सबसे बड़ा, सबसे एल्डर पुरुष यानी मेल मेंबर जो होगा, जो कोपार्सनर भी है, वो व्यक्ति कर्ता होगा। लेकिन sir time and again the courts have given the judgment, even a female can also be karta of the family. ऐसा जरूर नहीं है। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल दुर्घटनावश ही सही कि पुरुष ऐसी परिस्थिति में नहीं है कि वो HUF के अफेयर्स को संभाले और महिला ने वहां पर हिम्मत करके परिवार की जो भी अफेयर्स हैं वो संभाल रही हैं, yes she can also be karta of the family. तो ऐसा कोई भी एडल्ट मेंबर जो परिवार का है और उस परिवार के ऐसे एडल्ट मेंबर को परिवार का कर्ता बनाया जा सकता है। बात है HUF पर क्या टैक्स रेट लगती है, तो मैंने हालांकि पहले आपको बोला स्लैब रेट लग सकती है, बिल्कुल लगेगी, लेकिन मैं स्पेसिफिकली असेसमेंट ईयर 2021 के लिए आपके सामने बात रख रहा हूं कि स्लैब रेट में up to 2.5 lakh nil tax liability, 2.5 lakh से 5 लाख 5%, उससे ऊपर 20% और 10 लाख 30%। एक बात ये जरूर करूंगा सर कि सरकार ने बजट 2019 में ये कहा था कि 5 लाख रुपए तक की टोटल इनकम पर आपको टैक्स लायबिलिटी नहीं देना है। वो जो 12,500 का सेक्शन 87A में बेनिफिट आया है वो केवल एक इंडिविजुअल एसएससी के लिए है सर, HUF के लिए नहीं है। तो HUF के लिए बेसिक एग्जम्पशन लिमिट 2.5 लाख रहेगी, 87A की रिबेट नहीं मिलेगी और 2.5 लाख से 5 लाख के बीच की इनकम पर HUF को 5% की रेट से टैक्स लायबिलिटी देना पड़ेगा। प्रश्न देखिए सर आप मेरे साथ, HUF का रेजिडेंशियल स्टेटस कैसे निश्चित किया जाता है? तो section 6 of income tax act बताता है कि यदि किसी पर्टिकुलर फैमिली का कंट्रोल मैनेजमेंट पूर्णतया इंडिया में है तो सर वो रेजिडेंट है, और यदि कंट्रोल मैनेजमेंट आउटसाइड इंडिया है पूर्णतया तो ऐसी परिस्थिति में वो नॉन रेजिडेंट है। अब ये देखना पड़ेगा सर कि आपका परिवार तो है मान लीजिए इंडिया को बिलोंग करता है, लेकिन सारे ही मेंबर्स बाहर रह रहे हैं, तो HUF के अफेयर्स भी बाहर ही मैनेज होते हैं, then it is a non resident. लेकिन आपका परिवार पूरा इंडिया में रह रहा है, यहीं पर ही उसके अफेयर्स मैनेज होते हैं, तो it is resident. हाँ, अगर कर्ता का जो स्टेटस है वो रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरली रेजिडेंट है या resident but not ordinarily resident है, ये फर्दर HUF के केस में देखा जाता है। और यदि कर्ता रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरली रेजिडेंट है तो सर HUF भी रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरली रेजिडेंट हो जाएगी, और कर्ता यदि resident but not ordinarily resident है तो HUF का भी status resident but not ordinarily resident देखा जाएगा। आपके सामने क्या HUF का Partition किया जा सकता है क्या? सर लॉ बोलता है कि दो तरीके का Partition हो सकता है, पार्शियल Partition या complete partition. Income tax law sir partial partition को रिकॉग्नाइज नहीं करता, वो केवल कंप्लीट Partition ही रिकॉग्नाइज करता है। पार्शियल Partition क्या हुआ सर? मान लीजिए पिताजी और चार उनके बच्चे साथ रह रहे थे, बाद में उनमें से एक बच्चा अलग हो जाता है, एक सन अलग हो जाता है। वो कहता है कि साहब आप मेरे को मेरा संपत्ति का हिस्सा दे दीजिए, मैं अलग जाना चाहता हूं। तो सर अभी भी तीन पुत्र और एक पिताजी साथ रह रहे हैं, this could be a case of partial partition. Income tax law इस तरीके के Partition को रिकॉग्नाइज नहीं करता। हाँ, पिताजी और चारों बच्चे सब अपना अपना हिस्सा लेकर अलग हो जाते हैं, ये कंप्लीट Partition है। Partition केवल करने से नहीं होगा, आपको Partition को EO के पास ले जाना है, असेसिंग ऑफिसर उस Partition को मानेगा तभी ये कंप्लीट Partition होगा, अन्यथा ये कंप्लीट Partition नहीं माना जाएगा। तो मैं सर अंत में धन्यवाद देना चाहता हूं, लेकिन उससे पहले आपके सामने वापस समराइज व्यू ये रखना चाहता हूं कि HUF Hindu undivided family एक बहुत इंपॉर्टेंट Tax planning tool के रूप में यूज किया जा सकता है, क्योंकि ये आपको 2.5 लाख रुपए की एक बेसिक एग्जम्पशन लिमिट का फायदा उठाने के लिए, स्लैब रेट का फायदा उठाने के लिए, बहुत सारे डिडक्शंस जो सर एक इंडिविजुअल को मिलते हैं वो HUF को भी लॉ में मिल रहे हैं, उस तरीके के डिडक्शंस मिलते हैं। तो यदि आपके पास में हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल का स्टेटस है, आपके पास में अच्छी इनकम है, तो सर निश्चित रूप से HUF आपको फर्दर टैक्स लायबिलिटी सेव करने में फायदा दे सकती है। जो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है सर, वो क्या होता है कि HUF में गिफ्ट कैसे लाना है, HUF में संपत्ति को कैसा स्टेटस देना है, HUF का Partition कैसा करना है। ये कुछ चीजें हैं जिन पर मैंने इस वीडियो के थ्रू आपके सामने कुछ व्यूज रखने का कोशिश किया है। लेकिन मैं समझता हूं सर कि बहुत सारी क्वेरीज अभी भी अनआंसर्ड रह सकती हैं, तो you can write to me, I will try my level best to give answers to them. And मैं सर आप सभी का हार्दिक धन्यवाद करता हूं। इसी प्रकार से मुझे सुनते रहने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, लाइक करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।